और अब बात करते हैं Jharkhand के गिरिडीह में जैनियों के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पारसनाथ के मधुबन में प्रदेश कांग्रेस का तीन दिवसीय चिंतन शिविर आयोजित हो रहा है। शनिवार को इसकी शुरुआत हुई है, आज दूसरा दिन है। शिविर में राज्य के सभी 24 जिलों से आए पार्टी के प्रतिनिधि हिस्सा ले रहे हैं। यहां संगठन और सत्ता के बीच में समन्वय बनाते हुए पार्टी को और मजबूत बनाने की कवायद चल रही है। तीन दिवसीय चिंतन शिविर का आयोजन कांग्रेस पार्टी की तरफ से किया गया है। तो अगले 100 दिनों के लिए कार्यक्रम तय किए जाएंगे। और इसके साथ साथ आपको बता दें, मधुबन में चिंतन शिविर का आज दूसरा दिन है। मिशन 2024 पर भी इस चिंतन शिविर में कांग्रेसियों की तरफ से चर्चा की जा रही है। और साथ ही साथ इस चिंतन शिविर में कई बड़े कद के कांग्रेसी नेता शामिल हुए हैं। पार्टी को मजबूत करना, सरकार में समन्वय बनाकर चलना, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात हो या फिर Jharkhand की जनता के हक अधिकार की बात हो, इन तमाम मसलों पर, तमाम मुद्दों पर आज चिंतन शिविर में पार्टी के नेता अपनी राय रख रहे हैं। पार्टी के विधायक, सांसद और नेता इस कार्यक्रम में शिरकत कर रहे हैं। कई वरिष्ठ कांग्रेसियों को आप कतार में बैठे हुए देखे जा सकते हैं। और सीधा हम रुख करेंगे अपने सहयोगी विपिन का, हमारे साथ लाइव जुड़ रहे मधुबन से। विपिन, आज दूसरा दिन है चिंतन शिविर का, क्या कुछ अभी तक इस कार्यक्रम में, कांग्रेस पार्टी के इस कार्यक्रम में हुआ है?
देखिए, चिंतन शिविर का दूसरा दिन है और लगातार किस तरह से संगठन मजबूत हो इसको लेकर मंथन चल रहा है। और आज जो दूसरे दिन चिंतन शिविर का है उसमें अब तक अगर बात करें तो जो कांग्रेस के राष्ट्रीय मीडिया प्रभारी है रणदीप सुरजेवाला ने यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस चिंतन शिविर को संबोधित किया। सचिन राव जो प्रशिक्षण प्रमुख है उन्होंने इस मंथन शिविर को संबोधित किया है। इसके अलावा किस तरह से आने वाले समय में कांग्रेस जो है वो मजबूती के साथ आगे बढ़ेगी, जो मिशन दो हज़ार चौबीस के आगाज का ऐलान कल किया गया है उसमें किस तरह से आगे चलकर कांग्रेस को काम करना है उसकी तमाम रूपरेखा यहाँ पर तय होगी। तो इस वक्त जिसान हमारे साथ Jharkhand कांग्रेस के कई नेता हैं, उनसे ही सीधे जानेंगे कि अब तक क्या कुछ यहाँ पर हुआ है। संजय जी, जिला अध्यक्षों की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होगी 2024 के मिशन में। अब तक आज की अगर बात करें तो क्या कुछ विषयों पर बातचीत हुई है?
जी, बहुत बहुत धन्यवाद विपिन जी। और निश्चित तौर पर कांग्रेस पार्टी के आला कमान के तरफ से जो एक ये प्रारंभ किया गया प्रशिक्षण सह चिंतन शिविर का जो कार्यक्रम रखा गया है, वो आने वाले समय में कार्यकर्ताओं के लिए, नेताओं के लिए काफ़ी फलदायक होगा। क्योंकि ऐसा देखा जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से कांग्रेस पार्टी के नेताओं में और कार्यकर्ताओं में एक बहुत बड़ा संवाद की कमी हो गई है, कम्युनिकेशन गैप हो गया है। ये शिविर, ये चिंतन शिविर उस कमी को पाटने का काम करेगा और जब नेता और कार्यकर्ता एक साथ मिल जाएंगे और दोनों का कॉन्फिडेंस एक दूसरे के प्रति होगा तो पार्टी बहुत मजबूती के साथ अपने कार्यक्रमों को लेकर आगे बढ़ेगा। तो हम तो सबसे पहले अपने नए प्रभारी महोदय अविनाश पांडे जी का धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने पहल की और ये कार्यक्रम किया, और साथ में सारे नेताओं, सारे कार्यकर्ताओं का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि कल से लगातार डटे हुए हैं और सीखने का प्रयास कर रहे हैं। लगातार कुछ लोग डायरेक्ट, कुछ वर्चुअल के माध्यम से हम लोग को सिखाने का, समझाने का, कांग्रेस की संस्कृति, कांग्रेस का इतिहास, कांग्रेस के बारे में, कांग्रेस का त्याग, कांग्रेस के बलिदान के बारे में बताएं और उसको हम लोगों ने समझा और हम इसको लेके अपने ग्रास रूट वर्कर तक जाने का प्रयास करेंगे। अभी जो सेकेंड हाफ का सेशन होगा उसमें हम लोग का ग्रुप डिस्कशन होगा, उसमें संगठन पर भी बात होगी, जिला अध्यक्ष के साथ भी प्रभारी महोदय बैठेंगे और उस पर हम लोग को क्या दिशा निर्देश मिलता है और हमारी भी क्या समस्याएं हैं, काम करने में क्या आ रही है। सरकार बनने के बाद हमारी समस्या ज़्यादा बढ़ गई हैं, शायद लोगों की जो उम्मीद, कार्यकर्ताओं की जो उम्मीद हम लोगों से है उसको हम लोग पूरा नहीं कर पा रहे हैं। आगे आने वाले समय जो चुनाव भी होगा तो हम चार मंत्री की बात कर रहे हैं, तो परफॉर्मेंस जो है केवल चार मंत्री का काउंट नहीं होगा, जनता के बीच में पूरी सरकार की परफॉर्मेंस को काउंट करनी होगी। तो सरकार का भी परफॉर्मेंस कैसा होगा और सरकार के साथ चल रहे हैं तो हमको किन बिंदुओं में कांग्रेस पार्टी को लॉस हो रहा है, घाटा हो रहा है, हमको उसका नुकसान हो रहा है, इन सब पर बात हम लोग प्रभारी महोदय से करेंगे और उसका दिशा निर्देश लेंगे और आगे हम लोग जाके जमकर राहुल गांधी जी को 2024 में प्रधानमंत्री बनाने का प्रण लेते हुए आगे काम करेंगे।
जी सर, हमारे साथ हटिया विधानसभा से चुनाव लड़े अजय नाथ शाहदेव भी मौजूद है।
जी जी।
अजय जी, कितना ये कठिन होगा ये टास्क अगर बात की जाए, जिस तरह से कांग्रेस ने अब ये तैयारियां शुरू की है कि 24 में राहुल जी को देश के प्रधानमंत्री के रूप में स्थापित करना है, तो Jharkhand की भूमिका क्या होगी और ये चिंतन चिंतन शिविर Jharkhand में कांग्रेस को कितना मजबूत करेगा?
देखिए, कांग्रेस संघर्ष से उभरी हुई पार्टी है और जो फ्रीडम स्ट्रगल के समय से जो पार्टी लगातार देश के लिए रही है, लोगों ने बलिदान दिया है, अपने जीवन का बलिदान दिया है, तो ऐसे पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए कोई कठिन बात नहीं है। और इस चिंतन शिविर से सबसे जो बड़ी बात है वो जो आप कह सकते हैं कि जो डेढ़ सौ चुनिंदा लोग जो कांग्रेस पार्टी के आज यहाँ बैठे हैं, माननीय विधायक, मंत्री, प्रभारी जी के लीडरशिप में जिस तरीके की बातें हो रही हैं, बिल्कुल गंभीर बातें हो रही हैं। और मुझे लगता है इसका लाभ जो है बिल्कुल बूथ स्तर पे देखने को मिलेगा, क्योंकि जब लोग यहाँ से समझ के जब जाएंगे और जो आगे कार्यकर्ता हैं उनसे जिला अध्यक्ष जब बात करेंगे, आगे जो प्लान्स आपको जो बन के आने वाले हैं कि आगे दो वर्षों में आगे क्या और कार्यक्रम होंगे, इस पे भी चर्चा हो रही है। और सबसे बड़ी बात कि जो हम लोगों ने लोगों से जो वायदे किए थे, जो मैनिफेस्टो था, उस पर भी चर्चा हो रही है कि अभी हम कहाँ खड़े हैं और किन बातों पे फोकस करना चाहिए। तो संगठन और सरकार के बीच तालमेल की बातें और खुल के बातें हो रही हैं। काफी बार ऐसा देखा गया है, किसी भी आप देखेंगे दल की सरकार जब होती है और अगर तालमेल का अभाव रहता है कार्यकर्ताओं के बीच में, तो लोग कहते हैं कि हमारा काम नहीं हो रहा है, जनता का काम नहीं हो रहा है। लेकिन यहाँ पे हम लोग बिल्कुल बीच में बैठे हैं और इन सब बातों से सबसे बड़ा लाभ जो होगा, यहाँ के जो गरीब, जो वंचित लोग हैं, आदिवासी, दलित, उस तबके के लोगों को इसका लाभ मिलेगा। माइग्रेशन के इशू पे जब बातें हुई थी, जो पलायन होता है यहाँ से मजदूरों का, उसके लिए भी गंभीर चर्चा हो रही है और उसके लिए भी बातें हो रही है कि कैसे उन पे फोकस करके उनके लिए हर महीने जो उनके लिए कल्याण के लिए जो योजनाएं बनी हैं उसका लाभ कितना मिल पा रहा है ऐसे मजदूरों को, उसके लिए हर महीने एक तरह की समीक्षा की जाएगी। इन इतने ग्रास रूट लेवल की बातें यहाँ पर हो रही है और मुझे पूरा विश्वास है कि इसका लाभ जो है आम जनता को मिलेगा और आम जनता को जब लाभ मिलेगा तो पार्टी मजबूत होगी और पार्टी आने वाले जो 2024 के जो इलेक्शन होंगे, आम चुनाव, उसमें राहुल गांधी जी को हम लोग प्रधानमंत्री बनाने का काम करेंगे।
गौरव जी, युवाओं को लेकर इस चिंतन शिविर में क्या कुछ अब तक हुआ है, किस तरह से युवाओं को पार्टी से ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ा जा सकेगा?
देखिए, सबसे बड़ा जो अभी चैलेंज है युवाओं के सामने खासकर और सरकार के सामने युवाओं को लेकर के, वो दो तीन चीज़ें का है। अभी जो कोविड नाइन्टीन के समय जो सरकार में जो एक युवा की नींव होती है शिक्षा, तो एक जो शिक्षा की जो नींव है वो हिली हुई, क्योंकि स्कूल्स कॉलेजेस वैसे खुल नहीं रहे हैं, ऑनलाइन कॉलेजेस हो रहे हैं, ऑनलाइन स्कूल्स हो रहे हैं, यहाँ तक कि एग्जाम्स भी ऑनलाइन हो रहे हैं। तो वो जो चैलेंजेस सरकार के सामने आए हैं, अभी सबसे बड़ा फोकस है कि कैसे शिक्षा व्यवस्था को वापस पटरी पे लाया जाए, वापस से एक जो जो प्रिंसिपली तौर पे करेक्ट स्कूलिंग का जो फॉर्मेट है उसको हम कैसे लागू करें और कैसे हम ये सुनिश्चित करें कि स्किल डेवलपमेंट पे जो फोकस है सरकार का वो थोड़ा ज्यादा बढ़े, क्योंकि देखिए जो जॉब्स आज के डेट में हैं वो स्किल्स को लेकर के ज्यादा है। तो स्किलफुल एक व्यक्ति को बनाना है, स्किलफुल युवा जो एचआर है, ह्यूमन रिसोर्स, वो स्किलफुल हो हमारा, उसको कैसे Jharkhand सरकार ज्यादा से ज्यादा कर सके, उसके लिए बहुत सारी जगहों पे कौशल विकास केंद्र और बाकी सारी चीजें खोले जा रहे हैं, बट उनमें किस तरीके की, किस लेवल की पढ़ाई हो, उसको कैसे सुनिश्चित किया जाए कि वो पढ़ाई लोगों के काम आए, रोजगार उसे व्यक्ति को मिले उस पढ़ाई से, इन सारी चीजों को सुनिश्चित करने के लिए अभी अंदर बहुत देर तक इसी बात पर डिस्कशन हुआ कि भाई जो स्किल स्किल डेवलपमेंट का जो प्रोग्राम है उस पर सरकार का गहन फोकस होना चाहिए।
निश्चित तौर पर विभिन्न, जैसे कि कांग्रेस पार्टी के जो नेता है,
और जो युवाओं के साथ जो हम लोगों ने वादे किए थे अपने मैनिफेस्टो में, वो वादे कहीं ना कहीं जो कुछ कुछ वादे अभी हम पूर्ण नहीं कर पाए हैं। ठीक है, सरकार के पास भी कुछ चैलेंजेस थे कोविड को लेकर के, बट अब एक एक समन्वय समिति बनेगी जो सरकार के साथ बैठ करके जो हमारे मुद्दे थे, जो हम युवाओं के बीच में लेकर के गए थे, उन मुद्दों को लेकर के, चाहे वो रोजगार के मुद्दे हो, चाहे वो अगर आप रोजगार नहीं दे पाए तो उनको फिर एक अलाउंस देने की बात थी, बहुत सारी चीजें थी, उन चीजों को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, ये सरकार कैसे करे उन चीजों को इंप्लीमेंट, और ये सुनिश्चित किया जाए चाहे सत्ता रहे या ना रहे, मैनिफेस्टो की चीजें जो हैं वो पूर्णतः तरीके से लागू करनी पड़ेगी इस सरकार को।
निश्चित तौर पर जी विपिन, तो कांग्रेस पार्टी के लिए और जिस तरह के कांग्रेसी नेता कह रहे हैं कि मैनिफेस्टो में जो वादे किए गए थे और Jharkhand में जिस तरह से रोजगार एक बड़ी जन समस्या रही है Jharkhand के लिए, तो इन तमाम चीजों को दूर करना और जब यहां से कांग्रेसी नेता चिंतन शिविर से जाएंगे तो बूथ स्तर पर पार्टी को मजबूत करने का काम करेंगे, जिसका फायदा आने वाले दिनों में पार्टी को देखने को मिलेगा, जैसा कि पार्टी के नेता आपसे बातचीत में कह रहे थे। बहुत शुक्रिया विपिन तमाम जानकारी के लिए। वक्त फिलहाल छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे, आप देखते रहिए news 11 Bharat।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।